तो सबसे पहली medicine से हमारी leptrozol हो इसके बाद में doctor आपको folic acid भी देते हैं भी देते हैं इसके साथ ही आपको जैसे q10 LC और dufa asthma इस तरह की medicine से देते हैं जो कि patient के condition पर depend करता है जैसे q10 LC या q10 में ही combinations रहता है तो डेली acteva के लिए दी जाती है यानि तो जनरली हमारी q10 है वो फिरेट को पस्ट बेर या सेकंड डिसे ही शुरू करना आ हम सब डॉक्टर अपने experience के according start करवाते हैं तो दूसरे दिन और तीसरे दिन तो महला की मन में सवाल रहता है कि मैंडम में relation कब बनाओ लेट्रोजोल टेवरेट खाते-खाते में relation रख सकती हूं कि नहीं रख सकती हूं तो यहां पर लेट्रोजोल टेवरेट खाते-खाते के relation रखी है कोई पावंदी नहीं है कोई मना ही नहीं है यहां पर क्या आप लेट्रोजोल खतब करने के बाद ही संबंध बनाई है ऐसा तो कोई किदाव में नहीं लिखा है ना